Hello everyone, management Mantra की इस वीडियो में आप पढ़ेंगे types of sales display, बिक्री प्रदर्शन के प्रकार। तो इसके ट्वेल्व टाइप्स होते हैं। फर्स्ट है entryway display, सेकेंड है FREESTANDING DISPLAY, थर्ड है DUMP BIN, फोर्थ है DISPLAY CASE, फिफ्थ है GONDOLA DISPLAY, सिक्स्थ है end cap, window display, banner display, shelf talker, display table, mannequin display और पॉइंट ऑफ परचेज display. अब इन सभी को डिटेल में देखते हैं। बेसिक sales display क्या होता है, इसका मीनिंग, ऑब्जेक्टिव, इसके एलिमेंट्स का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप salesmanagement की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप salesmanagement से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो देखें। और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक्स भी अवेलेबल है, अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। अब इन सभी टाइप्स को हम डिटेल में देखते हैं। तो फर्स्ट एक बार देख लेते हैं कि sales display क्या होता है। तो sales display in store presentation होता है, एग्जीबिशन होता है किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन का। जब भी आप display में किसी भी प्रोडक्ट को देखते हैं या उससे रिलेटेड बैनर्स, पोस्टर्स देखते हैं, बताता है कि आपके प्रेजेंटेशन को आपने रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो भी आप कस्टमर्स को बताना चाहते थे, जो भी प्रोडक्ट आप दिखाना चाहते थे, उसको किस तरीके से आपने लगाया है, दिखाया है, शो किया है, ताकि कस्टमर का इंटरेस्ट उस प्रोडक्ट के लिए जागे और वो उस प्रोडक्ट को ख़रीदे। तो types of display in retail, visual merchandise, ये डिपेंड करता है कि किस टाइप के आइटम आप सेल कर रहे हैं, तो आप उनको डिफरेंट आइटम को डिफरेंट तरीके से display पे दिखा सकते हैं। तो फर्स्ट आता है entryway display, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। Display ये आपके फ्रंट में जो भी एंट्रेंस गेट होता है, जहाँ से आप अंदर जाते हैं, वहाँ पे लगा होता है। ये कुछ भी सीजनल या फिर जो करंट में सेल्स चल रही है उसको बताने के लिए, हॉलीडे में कुछ प्रमोशन के लिए शोकेस होता है सीजनल नेसेसिटी का। ये कस्टमर्स का ध्यान लेने के लिए कि क्या उनके लिए बेस्ट डील है उसको बताता है। नेक्स्ट आता है FREESTANDING DISPLAY. ये ग्रेट हैवीली एरिया को कवर करने के लिए होता है। टिपिकली ये शोल्डर हाइट या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। ये इजीली कस्टमर को अट्रैक्ट करता है और ना इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा एरिया की ज़रूरत होती है। आप ये आपको मेनली सुपर मार्केट्स में दिखते हैं, जब आप फाइनल पेमेंट के टाइम पे जाते हैं तब वहाँ पे ये display रखे होते हैं। नेक्स्ट आता है DUMP BIN. ये आप जैसे कि बॉक्स देख सकते हैं, एक लार्ज कंटेनर होता है जिसमें कि प्रोडक्ट्स एक ही कंटेनर के अंदर आपको मिल जाते हैं। फॉर एग्जांपल कि हंड्रेड में आप कोई सा भी प्रोडक्ट ले सकते हैं, जैसे यहाँ लिखा है नाइन्टी फोर में आप कोई सा भी ले सकते हो। तो इसमें डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स मिलेंगे, चॉकलेट हो सकता है, बुक्स हो सकती है, कोई स्टेशनरी हो सकता है। तो इस तरह के लार्ज केसेस सुपर मार्केट में आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट आता है DISPLAY CASES. ये डिपार्टमेंटल स्टोर्स में मिलते हैं मेनली, और ये जैसे कि आप देख सकते हैं ज्वेलरी काउंटर में या स्वीट्स के शॉप पे आप जाते हैं तो वहाँ पे आपको ये ग्लास के केसेस मिलते हैं।
जिसमें कि आपको ट्रांसपेरेंटली बाहर से प्रोडक्ट दिखता है और ये कुछ हैवी प्रोडक्ट्स के लिए लोग उसको टच ना करें, उठाएँ ना, चोरी ना हो, मेनली उन चीज़ों के लिए इन display का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है GONDOLA DISPLAY। ये display जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि ये display सेल्फ की तरह होते हैं, मूवेबल होते हैं और इसमें आप प्रोडक्ट को हैंग करके रखते हैं और ये डिफरेंट प्रोडक्ट्स को हम दिखा सकते हैं। ये बहुत पॉपुलर होते हैं retail Stores के लिए और जो भी डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट री स्टॉक में आए हैं उनको आप लगाने के लिए इस तरह के display का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है end cap. End cap display great way होता है कि हम जो भी हमारी एंड में स्पेस है उसको कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये display सेल्स मर्चेंडाइज को कि वो एंड तक वॉक करके जाए, क्या नए आइटम है, रेगुलर बेसिस पे कुछ नया लगता है, तो उस तरीके से इसको एंड में display किया जाता है। ये END CAP की कुछ नया आइटम आया है उनको दिखाना है, उसके लिए इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है विंडो display। जैसा कि आप देख सकते हैं विंडो पे आप आपके प्रोडक्ट को display करते हैं। इंपॉर्टेंट टाइप होता है display का और ये कैपेबल होता है कि जो भी स्टोर में करेंट में क्या चीज़ें आप उनको display कर सकते हैं, क्या करेंट सेल चल रही है, क्या सीजनल चीज़ें हैं, तो ऐसे ब्रांडेड प्रोडक्ट्स इस तरीके से display होते हैं। नेक्स्ट आता है बैनर display। जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह के जो बैनर होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। एक्चुअली जहाँ पे मोर प्रोडक्ट सेल्स की बहुत सारी फ्लोर्स हैं वहाँ पे इनको हाईलाइट किया जाता है कि ये ये प्रोडक्ट्स अवेलेबल है डिफरेंट लोकेशंस पे। और ये बैनर्स बहुत मूवेबल होते हैं कि ये स्टोर के किसी भी कॉर्नर में लगा सकते हैं, किसी भी प्रोडक्ट को उनको बताना है कि वो अलग डिफरेंट लोकेशन पे अवेलेबल है, आपके टॉप फ्लोर पे कुछ अवेलेबल है तो आप उनको नीचे दिखा सकते हैं। तो ये बैनर्स का आप लॉन्ग टर्म तक यूज़ कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है सेल्फ टेलकर। ये लो प्रोफाइल वे के एडवर्टीजमेंट्स के लिए यूज़ किया जाता है। स्टोर्स में जो आपको सेल्फ दिखती है वहाँ पे प्रोडक्ट जो रखे रहते हैं, तो कुछ स्मॉल प्रोडक्ट्स जो लोगों को हाईलाइट करना है तो आप बहुत सारे आइटम्स को इसमें कम कम स्पेस में दिखा सकते हैं। आपका स्टॉक इस तरीके से रखा होता है, आपको ये सुपर मार्केट्स में किसी भी स्टोर्स पे देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट आता है display टेबल। ये कॉमनली यूज़ किया जाता है display फोल्डेड क्लॉथिंग आइटम्स के लिए। ये आपको मेनली मॉल्स में ही जो क्लोथिंग के ब्रांड्स रहते हैं उनके स्टोर्स पे आपको मिल जाएगा कि वहाँ पे आपके डिफरेंट टाइप की एक्सेसरीज, ज्वेलरी, वॉचेस, पर्सेस, सारी चीज़ें एक प्लेस पे पूरे टेबल पे अच्छे तरीके से मैनेज होती है ताकि जो भी इंटर हो उसको स्टार्टिंग में ही दिख जाए कि स्टोर में क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। नेक्स्ट आता है मैनिक्विन्स display। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये क्लॉथिंग के लिए बहुत यूज़ होता है हर प्लेस पे कि तो मैनिक्विन का use jewellery, scarf, accessories, clothes के लिए होता है कि इनको पहना के दिखाया जाता है कि किस तरीके से, मतलब लोग इसको देख के समझ सकते हैं कि अगर वो पहनेंगे तो कैसा लगेगा।
नेक्स्ट आता है पॉइंट ऑफ परचेज display. जैसा कि आप ये देख सकते हैं, ये सेल्फ्स होती है जहाँ पे कि पॉइंट ऑफ परचेज display, जहाँ पे आप फाइनली बिल पेमेंट करने जाते हैं वहाँ पे आपको मिल जाएंगे ये डिफरेंट तरह के display. तो ये ग्रेट वे होता है कि आप जो भी आपकी स्पेस है उसको अच्छी तरीके से यूटिलाइज़ कर सके। जो भी काउंटर पे चेक करने जा रहा है तो मेनली यहाँ पे चॉकलेट्स का यूज़ किया जाता है ताकि अगर चाइल्ड जाते हैं तो वो चॉकलेट्स को इजीली कैरी करें और वो उस प्रोडक्ट को परचेस करें। तो मेनली चॉकलेट्स जो भी किड्स के लिए चीज़ें होती हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं, टॉयज़ होते हैं, उनको मेनली यहाँ पे रखा जाता है कि किड्स आए तो वो पर्टिकुलरली उस प्रोडक्ट को ख़रीद के ही जाए। तो ये डिफरेंट टाइप के display आपको सेल में मूव करने के लिए बहुत ईजी होता है और आप आपका स्टोर का कितना एरिया है और आप आपके स्टोर के एरिया को अच्छी तरीके से यूटिलाइज़ कर सकते हो। तो large department warehouse stores हो सकते हैं। ये display बताते हैं, banner display, shelf taker use किया जाता है डिफरेंट साइजेस में, डिफरेंट टाइप के स्टोर्स पे। तो आप डिफरेंट प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग, डिफरेंट स्टोर के जो एरिया होते हैं उसके अकॉर्डिंग आप display चूज़ कर सकते हैं। तो types of sales display के इस वीडियो में आपने देखा entryway display, freestanding, dump bin display, case, gondola display, end cap, window display, banner display, shelf taker, display table, mannequins और पॉइंट ऑफ परचेस। डिस्क्रिप्शन में sales display क्या होता है या पॉइंट ऑफ सेल्स क्या होता है उसके वीडियो का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं कि उसका बेसिक मीनिंग, इंपॉर्टेंस, ऑब्जेक्टिव। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.